Dear students, today we will solve exercise 6.2. First question number 1. In figure find the values of x and y and then show that AB parallel CD. ये फिगर दिया गया है, ध्यान दीजिए, एक ए बी और सी डी दो लाइन है। क्वेश्चन में ये कह रहा है कि आप इसको शो करिए कि ये दोनों पैरेलल हैं और एक्स वाई की वैल्यू फाइंड करिए। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, एक्स और 50 इन दोनों अगर हम ऐड करेंगे तो 180 मिलना चाहिए, क्यों? यहाँ पर लीनियर पेयर एंगल बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ से x की वैल्यू मिल जाएगी हमको 180 माइनस फिफ्टी दैट इज 130। अब फिर यहाँ हम देखते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल से अगर देखते हैं तो x is equal to y मिल जा रहा है, क्योंकि y की वैल्यू 130 डिग्री होगी, यहाँ पर ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो x और y दोनों की वैल्यू क्या है, बराबर है। तो x बराबर y का है, इसका मतलब ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इन दोनों का सेम है। तो जब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल एक होगा तो जो लाइन होंगी इंटरसेक्ट करने वाली वो क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। इस प्रकार ये प्रूव हो जाएगा, ठीक है। ये इसकी क्वालिटी है। अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू लिखा है, in figure if A B parallel C D, C D parallel E F and Y parallel and Y ratio Z is equal to three ratio seven, find X. X की वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। अब हम मान लेते हैं, हमने मान लिया कि let Y is equal to three A, Z is equal to seven A. अब y और z को हमने इसलिए माना क्योंकि y और z का रेशियो दिया गया है। क्वेश्चन में कहा गया है कि y रेशियो z जो है थ्री रेशियो सेवन है, तो हमने मान लिया y is equal to three A से और z is equal to seven A. अब यहाँ से ध्यान दीजिए, जो y है और b ये दोनों आपस में बराबर हैं क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल से, तो y और b जो है वो आपस में बराबर हैं और CD जो है वो पैरेलल है EF के, ये क्वेश्चन में दिया गया है। जो CD जो है वो पैरेलल है EF के, इसलिए जो B प्लस Z हो जाएगा इन दोनों का सम 180 डिग्री होगा। क्यों? Interior angles of same side of transversal. तो और इसका मतलब y प्लस z हमको 180 डिग्री मिल जाएगा और three A plus seven A, क्योंकि y हमने माना है थ्री ए, z को माना है सेवन ए, तो three A plus seven A is equal to one hundred eighty, that is A is equal to eighteen degree. अब a की वैल्यू निकल गई तो y बराबर आपने माना ही थ्री है तो एटीन इंटू थ्री यानी fifty four degree. Z seven ये यानी seven into eighteen one hundred twenty six degree. तो अब यहाँ से अब हमको अब शो करना है कि ये भी जो है सी डी के, भाई ए बी और सी डी के तो पैरेलल है ही है और सी डी ई एफ के पैरेलल है, तो जो ए बी होगा अब वो ई एफ के पैरेलल होगा, क्योंकि जब एक लाइन दूसरी लाइन के पैरेलल, दूसरी तीसरी की, तो पहली और तीसरी भी आपस में क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। Because lines parallel to the same line are parallel to one another. तो यहाँ से इससे हमको मिल जाएगा कि x is equal to Z, ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, और यहाँ से हमको भाई x की वैल्यू क्या मिल जाएगी 126। क्यों? क्योंकि z की वैल्यू 126 हमने निकाला है और z और x दोनों बराबर होंगे, तो इस प्रकार से हमको x की वैल्यू 126, y की वैल्यू 54 और z की वैल्यू भी 126 मिली। That's all for today, thank you.